Dear students, इस मॉड्यूल में हम क्लास पॉलीकीट्स के Nervous और sensory functions को डिस्कस करेंगे। क्लास एनिलिडा की कोई भी फाइलम एनिलिडा की तीनों क्लासेस के अंदर Nervous सिस्टम जो है, इनका फंक्शन और इनका स्ट्रक्चर जो है वो सिमिलर है। और एनी एनिलिड्स जो हैं इनका Nervous सिस्टम किस चीज़ पे मुश्तमिल होगा? इनका Nervous सिस्टम जो है वो एक गैंग्लियन पर मुश्तमिल है और गैंग्लियंस के मुख्तलिफ नाम हैं। इनके नाम जो हैं वो they are usually given in on to the place where these ganglions are located. अब एक है इसके अंदर सुप्रा सुप्राफेंगियल गैंग्लियन। गैंग्लियंस जो हैं वो हमेशा पेयर्स की शक्ल में मौजूद होंगे। अब एनिलिड्स के Nervous सिस्टम में है पेयर ऑफ सुप्राफेंगियल गैंग्लियन, इसके बाद है pair of सब फेरेंजियल गैंग्लियन। सुप्रा का मतलब है ऊपर, सब का मतलब है नीचे। जो फेरेंक्स से ऊपर होगा उसको हम सुप्राफेरेंजियल गैंग्लियन कहेंगे, जो फेरेंक्स से नीचे होगा उसको हम सब फेरेंजियल गैंग्लियंस कहेंगे। और ये दोनों गैंग्लियंस के पेयर्स जो हैं ये आपस में कनेक्टेड हैं और इनके कनेक्शन के लिए जो टर्म्स यूज़ होगी वो नर्व्स जो इन गैंग्लियंस को कनेक्ट करती हैं उनको हम कहेंगे कनेक्टिव्स। इसके अलावा जो है गैंग्लियंस, ये कनेक्टिव्स जो हैं जो दोनों गैंग्लियंस को आपस में मिलाएंगे, they usually run dorsoventrally on either side of the pharynx. फिर वेंट्रल नर्व कॉर्ड जो है ये हमेशा डबल होगी and it is usually running along the entire length of the worm. और इसमें ये एनिलिड्स के फाइलम में ये खूबी है कि हर सेगमेंट्स के अंदर अपना एक गैंग्लियन का पेयर मौजूद होगा। और जो डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड है या पेयर्ड सेगमेंटल गैंग्लियाज हैं, ये डिफरेंट बॉडी पोजीशंस में फ्यूज़ होकर डिफरेंट इनकी लोकेशन होगी और इसी की बेस पे एनिलिड्स की फर्दर टेक्सोनॉमिक ग्रुपिंग भी की जाती है। अब लेटरल नर्व्स की हमने बात की। लेटरल नर्व्स जो हैं वो हर वो गैंग्लियन जो कि सेगमेंट के अंदर मौजूद है उससे जो लेटरल साइड पे नर्व्स अराइज होंगी उनको हम कहेंगे लेटरल नर्व्स। अब ये लेटरल नर्व्स कहाँ जाएंगी? ये लेटरल नर्व्स जो है normally they supply the body wall musculature and other structures of that segment. फिर इसमें सेगमेंट, हर सेगमेंट के गैंग्लियंस जो हैं वो नॉर्मली कोऑर्डिनेट करते हैं बॉडी फंक्शंस में। कौन से इंपॉर्टेंट बॉडी फंक्शंस में वो कोऑर्डिनेट करते हैं? स्विमिंग में, क्रॉलिंग में। इसके अलावा हर सेगमेंट जो है दैट यूजुअली एक्ट्स सेपरेटली, कि हर सेगमेंट का अपना इंडिपेंडेंट फंक्शन है, लेकिन सारे सेगमेंट के फंक्शंस जो हैं वो जब सिंक्रोनाइज हो जाएंगे तो they will add to body function. अब इस डायग्राम से आपको हम एनिलिड्स के Nervous और sensory functions को बेस्ट वे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब यहाँ पर गैंग्लियन देखें।
suprapharyngeal ganglion. Suprapharyngeal ganglion और दूसरा जो इम्पोर्टेंट गैंग्लियन है वो है subpharyngeal ganglion. Suprapharyngeal above the pharynx, subpharyngeal below the pharynx. Ganglion is nothing but a thickened nerve mass. और हर गैंग्लियन से, हर सेगमेंट से जो स्ट्रक्चर्स अराइज हो रहे हैं इनको हम कहते हैं सेंसरी प्रोजेक्शंस। अब दोनों गैंग्लियंस जो हैं ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं with the help of connectives, और जो कनेक्टिव्स हैं उसको हम कहेंगे सरकमफेरेंजियल कनेक्टिव। अब बाकी बॉडी सेगमेंट्स में आप देखें, हर बॉडी सेगमेंट के अंदर अपना गैंग्लियन मौजूद है और इसको हम कहेंगे सेगमेंटल गैंग्लियन। यानी अगर 41 बॉडी सेगमेंट्स हैं तो इसके अंदर 41 ही सेगमेंटल गैंग्लियन मौजूद होंगे। और हर गैंग्लियन से जो नर्व अराइज कर रही हैं उनको हम कहते हैं लेटरल नर्व्स। अब लेटरल नर्व्स और एक गैंग्लियन का अगर हम स्ट्रक्चर एनलार्ज करके देखें तो इसके अंदर हमें नज़र आती हैं फाइबर्स। ये फाइबर्स भी दो तरह की हैं, बड़ी फाइबर्स और छोटी फाइबर्स। बड़ी फाइबर्स को हम कहेंगे जाइंट फाइबर्स, छोटी फाइबर्स को हम कहेंगे स्मॉल फाइबर्स। तो सेंसरी और Nervous फंक्शन में हमने सेंसरी Nervous सिस्टम में हमने ये बात की गैंग्लियन की। अगर हम sensory functions की बात करें तो एनालिड्स के अंदर वेल डेवलप्ड आइज़ मौजूद हैं, यानी इनके अंदर विजन की पावर जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो annelids they show an excellent example of nervous and sensory functions. और जितने भी ये गैंग्लियन हैं हर सेगमेंट्स के, दे हर एक गैंग्लियन के सेगमेंट के अंदर अपना गैंग्लियन है, लेकिन जब बॉडी का फंक्शन ऐड करना होगा तो ये सारे गैंग्लियंस जो हैं they will add to their function. और उसमें बेस्ट एग्जांपल जो है वो है इसकी स्विमिंग एंड वॉकिंग मूवमेंट्स। अभी हमने बात कर रहे थे गैंग्लियंस की, तो सुप्राफेरेंजियल गैंग्लियंस जो है इसका कंट्रोलिंग फंक्शन क्या है? ये नॉर्मली बॉडी के मोटर और sensory functions को कंट्रोल करता है, यानी और इसके साथ साथ फीडिंग का प्रोसेस, sensory functions जो हैं, लोकोमोशन, ये सारा जो काम जो है this is related with the suprapharyngeal ganglion. जबकि सब फेरेंजियल गैंग्लियंस इसका क्या फंक्शन होगा? This usually mediates locomotory functions and require coordination between the distant segments. अभी हम फाइबर्स की बात की, फाइबर्स जो होंगी they all help in coordinate of movements. For example इसके अंदर अगर हम देखें कि कोई भी अगर बॉडी के बाहर स्टिमुलस है, वो स्टिमुलस जो है वो एनिमल ने उसके अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड करना है, तो जितनी भी इसके अंदर नर्व्स हैं they will usually show harsh movement and the animal usually responds to the stimulus.